नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे एक और इस वीडियो में। साथियों, इस वीडियो के माध्यम से आपको राजस्थान नगर पालिका भर्ती से संबंधित एक और अपडेट देने वाले हैं। साथियों, राजस्थान नगर पालिका भर्ती के जो वाल्मीकि समाज के कर्मचारी और जो सफाई श्रमिक संघ के अध्यक्ष नंद किशोर डिंडोरिया ने काफ़ी बार rajasthan सरकार को ज्ञापन दे चुके हैं और चेतावनियां दे चुके हैं कि अगर आपने इस भर्ती से संबंधित कोई एक्शन नहीं लिया तो हम इसका, इस पर हड़ताल शुरू करेंगे। तो साथियों, उन्होंने किसी भी तरह से कोई भी एक्शन नहीं लिया जो rajasthan सरकार ने सरकार ने। और अब ये देखिए जो साथियों, ये जो खबर है वो आज की भर्ती नहीं होने का विरोध 23 से हड़ताल पर सफाई कर्मी। अब देखिए साथियों, भर्ती न होने के विरोध में 23 जनवरी से शहर में 8000 सफाई कर्मचारियों ने हड़ताल पर रहने का ऐलान किया है। अगर ये भर्ती नहीं होती है साथियों तो जो आठ हज़ार सफाई कर्मचारी है वो हड़ताल पर रहेंगे और जब हड़ताल पर रहेंगे तो कुछ न कुछ तो निर्णय निकलेगा, क्योंकि जब पूरे प्रदेश भर में सफाई नहीं होगी तो कुछ न कुछ तो सरकार निर्णय निकालेगी। ये देखिए साथियों, कर्मचारियों की हड़ताल पर रहने की वजह से ग्रेटर हेरिटेज निगम में सफाई व्यवस्था बिगड़ सकती है। हड़ताल का ऐलान मंगलवार को संयुक्त वाल्मीकि एवं सफाई श्रमिक संघ के अध्यक्ष नंद किशोर डंडोरिया ने नेतृत्व में बैठक में लिया गया है। डंडोरिया ने बताया कि गहलोत सरकार गहलोत सरकार के तेरह हज़ार एक सौ चौरासी तेरह हज़ार एक सौ चौरासी पदों पर सफाई कर्मचारियों की भर्ती निकली थी, जिसके आवेदन भी ले लिए गए ले लिए गए थे। आवेदन के बावजूद अब सरकार उन पर आगे कोई कार्रवाई नहीं कर रही है। भर्ती प्रक्रिया शुरू नहीं होने के कारण पूरे प्रदेश में वाल्मीकि समाज और सफाई कर्मी सफाई कर्मचारियों में आक्रोश है। इसके चलते मंगलवार को अंतिम निर्णय आंदोलन की मीटिंग बुलाई है। इस मीटिंग में 23 जनवरी को हड़ताल पर जाने का फैसला किया है। उन्होंने बताया कि जनवरी को निदेशक स्वायत्त शासन स्वायत्त शासन विभाग को ज्ञापन देकर 3 दिन में भर्ती के लिए प्रक्रिया शुरू करने की मांग की है। ये देखिए साथियों, ये पूरी खबर आपके सामने, ये दैनिक भास्कर की हमारे और आज की खबर है। और अब साथियों, इस भर्ती का सिर्फ एक ही जरिया रह गया है इसको कंप्लीट कराने का, सिर्फ हड़ताल। जो सफाई कर्मचारी है, सभी सफाई कर्मचारी हड़ताल पर रहेंगे तो पूरे प्रदेश भर में सफाई व्यवस्था बिगड़ेगी, तभी सरकार इस पे कुछ रिएक्शन ले सकती है। और साथियों, जैसे ही इससे संबंधित कोई आगे अपडेट आती है तो हम आपको वीडियो के माध्यम से बता देंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। और साथियों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।